नमस्कार दोस्तों, आज मैं बताने वाला हूं कि Jan dhan yojana के तहत पाँच सौ रुपये की बाकी दो किस्त किस जनधन खाते में किस तारीख को पहुंचेगी। सरकार ने देश के 20 करोड़ जनधन खातों में 500-500 रुपये की पहली किस्त डाल दी है। अगले दो महीनों में एक हज़ार रुपये और भेजे जाएंगे। सभी जनधन खातों में यह राशि पाँच चरणों में भेजी जाएगी। सरकार के द्वारा पैसे भेजने के लिए एक नया ही तरीका अपनाया जा रहा है, जिसके तहत आपके खाते का अंतिम संख्या यह बताएगा कि आपके खाते में कब पैसे आएंगे। सबसे पहले बात करते हैं दूसरी किस्त की। दूसरी किस्त की रकम जनधन खातों में मई महीने में भेजी जाएगी। जिन खातों का अंतिम अंक जीरो या एक है, उन खातों में सरकार दो मई को राशि जमा करवाएगी और खाता धारक को भुगतान चार मई को होगा। इसी प्रकार जिन खातों का अंतिम अंक दो या तीन है, उन खातों में सरकार तीन मई को राशि जमा करवाएगी और खाता धारक को भुगतान पाँच मई को होगा। जिन खातों का अंतिम अंक चार या पाँच है, उन खातों में सरकार चार मई को राशि जमा करवाएगी और खाता धारक को भुगतान छः मई को होगा। इसी प्रकार जिन खातों का अंतिम अंक छः या सात है, उन खातों में सरकार पाँच मई को राशि जमा करवाएगी और खाता धारक को भुगतान नौ मई को होगा। जिन खातों का अंतिम अंक आठ या नौ है, उन खातों में सरकार छः मई को राशि जमा करवाएगी और खाता धारक को भुगतान ग्यारह मई को होगा। अब बात करते हैं तीसरी किस्त की। तीसरी किस्त की रकम जनधन खातों में जून महीने में भेजी जाएगी। जिन खातों का अंतिम अंक जीरो या एक है, उन खातों में सरकार दो जून को राशि जमा करवाएगी और खाता धारक को भुगतान तीन जून को होगा। इसी प्रकार जिन खातों का अंतिम अंक दो या तीन है, उन खातों में सरकार तीन जून को राशि जमा करवाएगी और खाता धारक को भुगतान चार जून को होगा। जिन खातों का अंतिम अंक चार या पाँच है, उन खातों में सरकार चार जून को राशि जमा करवाएगी और खाता धारक को भुगतान पाँच जून को होगा। इसी प्रकार जिन खातों का अंतिम अंक छः या सात है, उन खातों में सरकार पाँच जून को राशि जमा करवाएगी और खाता धारक को भुगतान छः जून को होगा। जिन खातों का अंतिम अंक आठ या नौ है, उन खातों में सरकार छः जून को राशि जमा करवाएगी और खाता धारक को भुगतान आठ जून को होगा। तो दोस्तों, यदि आपका मोबाइल नंबर आपके बैंक खाते से लिंक है तो पाँच सौ रुपये आने की जानकारी आपको मिल जाएगी। यदि आपको यह वीडियो अच्छी लगे हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.